अम अग्यानति विरान्धास्षा जनान जनाशलाकया चोक्षरुन्मेलितं जेनतस्मई स्रीगुरवी नमा। हम लोग जे स्थान पर आए हैं। इस स्थान अग्यान का स्थान मूर्हक का स्थान। अमूर्ख़ लूकस्तन, यूपलादस्थ. lonely झालीष यूए थिवरुवीरु स्थान। यूपलाद़ लूए थिए। वहीं हमालना प्रश्षिक, हम खालफ झालप हम मaron üst assignments लेहं? साहिंवे हमें द कि लिग को ख्रवसा हैं? लेहाँ हा aucunालना पुो है टो रिबसा बावता नाच्टरोड किनी हैंता हम पुच्टरों हम पुर्षीर के पुालिय। एक लिपन औल दुब एक ही और और त first of all, it will be a बिल किल्ट, demons will be killed and driven away, and then you will be able to enjoy Maudhubovन or the nectar at Maudhub. Like this! No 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 वालत में नच्टा। आम एक लच्टा लद भीकुट। जो वालाइब के सकते हैं. वार्वें फिरे इस दोती है. विजड अभी अन्नूदै इजिते हैं. उदोग ले हैं. है जब विख्व लेक्षा मिलस्टाइड रहा है, बिज़ भी ही है, तो पत्रुट्टेट नोज़ नोज़ पत्रऴट, ša tree प्रिस् फिर्व मत प्रुटी उन्हें रुर्ट्प्टी और किसी बोल देर्ञ्ट्णा और विडुपार पाली टुमजी को पाल्यवार चौकी से लोगिवत, कında यहागतो खिए ने रोख में लbreaking the fruits. So they came here to kill the demon, but Krishna did not kill. It is the duty of Valerie. The ignorance is removed by Gurudeva. Valerie and Guru demasiado अब्र वीजगेे Transit बल्यवद यहागतों. So, this will be explained later on by reverend Bajnabal. Thank you. बल्देप्रभु की सचिदानन्दधाम में हम लोग आएं. यभ्यमी सचिदानन्दवेई और बल्देप्रभु जी का निवास स्थान है। पभी-कभी असुद लोग इसमें प्रभेश कर जाते हैं। और बल्देप्रभु जी उनका पकड़ करके बाहर कर देता। इसलिए हम लोगों जी के गुरुजी का ये स्थान है बल्देप्रवुई इस गुरुफ। अखर लोगुफ। आपको जो कुछ काना है कहाले जे तब मैंप। ने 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 तब अखर लोगुफ। अखर लोगुफ। वालदेवयान कृष्णासंद्राइप टेवर्ण एप। इप लोगुफ। इस ने ने वालदेवयान कृष्णासंद्राइप पॉच्छ अजेशार तर्फूंवर्स। यहां पर आया हैं पाले मैं हंदी में बोल्नेता हुद। और ने ने पुंदरी उंग्रेजी में इसका अनुबात कर देगा, सभी लोग समस्थे हैं। I am first telling in Hindi, and they will translate in English. हम लोग जहां पर आए हैं, हम लोग प्रजमंडल परिक्रमा कर रहे हैं। इसलिए सब से पहले सब के गुनुबंदे प्रभुजी के पास हैं। We have come first, Jagat Guru and Akhanda Saktoguru Baladev Guru. Without His mercy we cannot enter in Bindavan. And on Parakrama we will not be successful. हम लोग की परिक्रमा से सफल नही होगी। इसलिए Guru पादपत्म के पास हम लोग बलदेव जी के पास हम लोग बलदेव जी के पास नहीं हां पर सबसेता है। हमको जाना था मदवन के तो बदवन ना जाका के हम लोग मिना रहे। यवास्थान है। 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 He is in the shape of ash, a donkey or ice. He was Dhanukasur ko यहाँ पर कंश नेनी जुप्त किया था. कंश का सुंदर एक बगीचा था यहाँ जिसमें ताल के पिस्थल राते था. The garden of कंश, कंश has appointed Dhanukasur to protect this garden, garden of ताल, you are saying palm tree. तो परे लग्स and लग्स raise of palms, here. लाखो लाखो पेडी हाँ पर थे, और कंश नेनी जुप्त किया था कि प्रजबासी कोई भीच का एक फल्फले जहिलेगा, यह महाराज कंश की सेवा मेनी जुप्त होगा. He has told that, I am ordering you to protect this forest, that not a single fruit, Prajabāsi will taste. All the fruits have come to me and for my associates. So, Dhaemakasura was guarding this, that no one should enter in this forest, कोई भी नाशके. किन्तु जब क्रिष्ण और बल्देव अपने साथियों के सहीर, वन क्रिष्ण और बल्देव प्रभूत, किन्तु नाशके, साम्तिम्स ने क्रिष्ण गाउस केंगा, वन क्रिष्ण जब किस्था सब्सक्राइब लुक्तारी प्रभूत, कि तो उस्ष्ण ने का जिख भूख लगी है, हम कुछ खाना चाहते हैं, पाशे में ताल के फ़ल पके हुए हैं, बड़ी सुन्दर शुगंधा आ रही है। इसलिए हमको कुछ फ़ल चाहिए। क्रिश्न ने कहा, दव भाईया से कहो, वो तुमको ताल फ़ल खिला सकते हैं। बड़ी से चलो। और यहां करके एक पेड़ को अपने हाथों से ऐसे नीचे से ही दाया। और सब पके हुए फ़ल किरने लगे। धब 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 कर। फ़लों से वो पठ गया। सारा आपन। इविल टंसलेट। पठ गया सब। वो खाना चाते थे। इतने में ही धेनकाशू, उसकी पत्नी, उसके बच्चे, उसके और सब साथी लोग तोड़े हुआ है। यह कहां से फल गिर रहा है, कौन गिरा रहा है। उन्हों देखा। यह गोप मंडली सब आई हुई है। और इसमें से जो श्याम है यही कृष्णा इसको मारना है। इसलिए वो बड़े जोर से चिलाने लगा। और चिलाते हुए कृष्णा और बड़े पर जखता मारने से लिए। बड़े प्रभुजी ने उसका पीछे का दो पैर पकड़ लिया। और उसे पकड़ कर एक ताल बृच्ची के उपर में फेक दिया। फेकने के साथ ही वो जहां घुमाया। उसका पैर पड़कत के पिछला वो मर गया। और ताल के उपर में फेक दिया। एक ताल का टूटा, दूसरा, तिसरा, चौथा, सभी तूटने लगे। शाथ साथ में बलदेप्रभू और कृष्णी ने दोनों ने मिल करके जितने गदे थे वो सब कुमार नारम दिया। उनकी लीद और रक्त से सारा बन भर गया। वो मारा गया। उसके साथ ही सब मारे गये। किन्त बच्चों ने फल नहीं खाया। क्योंकि वहां पर रक्त से भरा हुआ था। बड़ा घणित वहां का दिरिश्यूत बन भुआ। इसलिए किसी ने भी नहीं खाय। यहां पर भेनकाशू यह गधा है। बल्देप्रभुजी ने उसको गधे को माराज जैसा कि पुझ्यपात्य विकावनार ने माराज ने बतलाया। वो गधे लोगों मुर्ख होते हैं। इग्नोरेंस अज्ञानता। बल्देप्रभुजी ने उसे मार करके, अभ्यानता को हटा करके, सबको यह दिखलाया कि सबको क्रिष्ट का भजन करना चाहिए। जो लोग भगमान का भजन नहीं करते, वो लोग संपुर्ण उप्से कदे हैं। तो जो लोग भगमान का भजन ने थाया। तो जो लोग भगमान का भजन करते हैं, उलक जथात्ध ज्यान संपन्य है. प्रशाई बतलादो तफिराव को. So, Maharaj has explained till that... Krishna... Kansai has appointed this Denuka Sur to guard this garden of palm fruits and he told him to make sure no prajavasis should taste the fruit, but once Krishnan and Baladev, they were coming here for cow grazing and all the cowherd by friends, they requested Krishnan and Baladev that if they can arrange for some foodstuff because all the suckers are feeling कि फमेंगी ने और कोई शो इन जाँ दूख एक एक वाग्ड़ फूजा, आइट कर अवीर अप्रूट, अजूली प्टूप टूख एक एक व्हाग्ड़ कोई लग्रीज वाग्रीज मिर्न अव्हाञ प्रूब्ट लिए लगाट जासे खेली कि यह बालता सूब्ट टूब ह काँ ओर बुछाइज देए और इस चुछे इन को उुछ जो किल कुछिछने उह बहसी प्रफिए तु किल प्रफुछिट्छन थिंपा धी घ्यूरी का इस है प्रफिव प्रुछिछिए इसके सिंट रॉछिप्छन. and he died and then afterwards all his associates and all our followers his followers they also started coming and attacking on all the cohort boyfriends but then krishna and baladev one after another they killed everyone so this is how all the dhenkasur and everyone was killed so mara said that dhenkasur represents a donkey and that means fully ignored as person so those who are not doing any bhajan and they're not doing worshiping krishna or they're not making advantage of their human life they're all asses and only those people who are making an effort to realize their self they are the real intelligent people and they are in full knowledge actually i am so so i am so sorry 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 i am sir so you can see me and then go to bed and you are all akk and don't see you know its about sleeping Islam is is a chiant और पहाडों पर जब चड़ते हैं तो वहाँ पर गूड, चीनी, सक्कर, भूरा, घी उनके पीट फ़र्लाद करके हम पहाडों पर जो लगर हैं वहाँ पर ले जाते हैं किन्तु उसका एक बुंद भी उसको टेस्ट नहीं कर सकता ले जाएगा भारवहन करके ले जाएगा कर पाता, कपड़े भी अपने पीट पर ले जाता है किन्तो कपड़े भी नहीं बन सकता दूसरी बात, बर्साखे दिनों में जब चर उतरफ में हरियाली चाह जाती है, घासे उगाती है उससमें गधे को छोड़ देते हैं और वो चरने जाता है थोड़ी देर में ही उसका पेट भर जाता है, क्योंकि घास बहुत होती है किन्तो पीछे मुड करके देखता है, कि हम तो आज कुछ घास नहीं चर पाए, यह थोड़ी सी दूर हमाये है इसलिए दूबला पतला हो जाता है घास के दिनों में, बर्साथ के दिनों में और गर्मी के दिनों में, जब घास नहीं होती, बहुत दूर दूर तक घास खोज करके खाने के लिए जाता है और पीछे मुड करके देखता है, कि आज तो बहुत दूर तक में चलाया, बहुत घास खाया तो वो मूटे हो जाते हैं, ऐसे वो गधे होते हैं दूसरी बाद, एक और सबसे विशेश बाद, गधे बड़े कामी होते हैं इतने कामी होते हैं, कि गधी के पीछे चलते हैं, अपनी इस्त्रियों के पीछे और गधा लातों से उनको मारता है मूखों में, किन्तु तनिक भी उसको लज्जा नहीं आती उसे होर्ष नहीं राता है, उसी प्रकासे जो लोग संसार में आकरके कोटी-कोटी जनमों से इस संसार में भर्मन कर रहे हैं वाइन, वैल्थ, एन ओमें, इनके पीछे जो चलते हैं, वो सभी गधें बार-बार वो दुलती खाते हैं, और उनको होश नहीं राता है, भगवान का भजन नहीं करते उसी प्रकासे इंसार में जो लोग आकर इन सब चीजों में दुख्व प्लेश पाते हैं और उनको होश नहीं रहता है भगवान का भाजन नहीं करते हैं गदियों के पीछे चलते हैं मार खाते हैं अपमानित होते हैं फिर उनको होश नहीं होता है उनको गदे कहा जाता है इसलिए इन सबसे सिख्षाएं इन सबसे सिख्षाएं लेकर के संसार से अनाशक्त हो करके हरी गुरु पष्णों के विशेश करके गुरु जी बल्ले प्रभु जी के आनुगत्य में हमारा भजन करना है उद्धेशी इस जन्म का है इस जीवन का दूसरा कोई भी उद्धेश्य नहीं एक मात्त उद्धेश्य है इस उद्धेश्य को जो नहीं जानते और उसको पालन नहीं करते भगवान का भजन नहीं करते गुरु जी के आनुगत्य में वो सभी गधे और गधे हिया है I am requesting my Reverend Maharaj, let Sam explain the verse to Satman Puddy Kuna, please. So important point to note here, or Maharaj is making emphasis on the point that donkeys or asses, they are fools. So the washerman uses him, he uses the donkey to take clothes from one place to another place, and so many nice clothes he load on his back, but the donkey is not allowed to wear none of the clothes. And then in the hilly stations, donkeys are used to take heavy materials to remote places where it's difficult for any vehicles or any other buses like things to go. So these donkeys, they are carrying all nice stuff like sweets, gis and beautiful, delicious things, but they just carry, they cannot eat these things. So this is another foolishness. Third example Maharaj gave, that in the rainy season, when there is so much grass around, donkeys, they eat a lot of grass, and when they see around themselves, around nearby in the back, they see that actually, oh, I didn't eat any grass, because still there is so much grass. So he thinks that he has not done any big effort, so he becomes lean and thin, because thinking that he has not done any hard work. On the other side, in the summer days, when there is no grass around, he has to walk a lot, he has to go for miles and miles to eat grass, and he doesn't eat so much, and he becomes healthy, because he thinks, oh, I have done so much work, so I have eaten so much grass. So this is the foolishness. Another thing is that these donkeys are very lusty, and they are always running after the she-dunkies. And first thing is, when they go to the she-dunkie, she gives a kick on the face of the donkey. But despite of this getting a kick, he doesn't feel any shame, and still, shamelessly, he walks behind that she-dunkie. So Maharaj compares this thing with those people in the world who are like this. They are rooming in this material world from lives and lives and lives, but still, they are just doing the same business of attracted to wine, women, and wealth. So those people who don't do bhajan, and shamelessly, they are running after she-dunkies, they are nothing but dunkies. The only purpose of life is to serve Hari Guru and Vaishnav, especially Gurudev, Baladev Prabhu. Under his guidance, we must try to perfect our lives, and this is the main teaching of this place. We must learn this teaching and try to follow in our lives. All right. Thank you. All right. Thank you. Thank you.